पुश्कार दोस्तों मेरा नाम है राजेश और स्वागता आपका मेरे यूटूब चैनल जोतिस राशी फल्मि तो बिना किसी देरी के चले शुरू करते हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शिर्या जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो बात करें अगर मीन राश्री वालों के सुभाओ की ते यह लोग बहुती ज़्यादा एमोशनल होते हैं और भोले होते हैं सुभाओ से इमानदार होते हैं यह सामने वाले व्यक्ति का बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं इसी वज़े से अक्सर लोग इनका फाइदा उठाते हैं क्योंकि यह बहुत जल्दी विश्वास करते हैं और लोग इनकी इसी आदत का फाइदा उठाते हैं यह बहुत जल्दी रूटने वाले होते हैं और जल्दी ही मान भी जाते हैं और जल्दी ही किसी की बातों में भी आ जाते हैं भोले होते हैं सुभाव से बाकी बात करें अगर मीन राशी वालों की तो ये नेने दोस्त बनाना पसंद करते हैं आपका वेक्तित जो है बहुत ज़्यादा शान्त होता है और जब भी आप किसी मित्र को देखते हैं अगर आप देखेंगे कि वो depressed है या थोड़ा सा tension में है तो आप हमेशा उसके साहिता के लिए उसके साथ खड़े हो जाते हैं आप से अपने दोस्तों की परिशानी कभी देखी नहीं जाती है इसी वज़े से आप उनका हर परिशानी में साथ देते हैं और कहीं न कहीं आपके जो दोस्तों होते हैं आपके मित्र आपके सुभाव को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं इसलिए वो आपकी दोस्ती को value भी देते हैं तब ही वो चायते हैं कि किसी भी हालत में आप से वो कभी मतलब जगड़ा ना करें आप से relationship नहीं तोड़ना जायते हैं तो आपके दोस्त भी आपकी company को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं इसी सुभाव के कारण क्योंकि उन्हें पता है कि अगर उनके जीवन में कभी भी कोई भी कटनाई आएगी कोई भी परिशानी आएगी तो आप उनके साथ हमेशा खड़े रहेंगे और आपका ये सुभाव जो होता है ये आपकी दोस्ती को आल ज़्यादा मजबूत बनाता है अब हमेशा अपने मित्रों की सायता के लिए तैयार करते हैं परिस्तेती कैसी भी हो मीन राशी वालों की एक खास बात होती है कि ये हमेशा अपन्ने दोस्तों की तरक्की से खुश होता है अक्थर आपने देखा होगा कि ज्याद्ता लोग ऐसे होते हैं अगर उनका दोस्त तरक्षी कर रहा है तो उनके अंदर कहीं न कहीं उनको लेकर जैलिसी का भाव आजाता है जलन का भाव आजाता है परंतु मीन राशी के जो जातक होते हैं वो ऐसे होते हैं कि अगर उनके दोस्त तरक्य कर रहते हैं तो उन्हें वह ज़्यादा खुशी होती है और ये उनसे जलते नहीं है बलकि कोशिश करते हैं कि इनके दोस्त और आगे बढ़ें अपने दोस्तों को ये कभी भी नुकसान नहीं पहुचाते हैं इस बात को लेकर आपके अंदर किसी भी परशानी से पार पाने की बहुती ही अद्बुत कला होती है आपके जीवन में कोई भी परशानी आए आप उससे बहुत आसानी से बाहर निकलाते हैं और इस सुभाव के कारण ही आपके जो मित्र होते हैं वो हमेशा अपनी कोई भी समस्या हो उसको लेकर आपसे सलाह मशौरा ज़रूर करते क्योंकि आपकी जो सलाह होती हो बहुत ही कारगर होती है और किसी भी परशानी से आपकी सलाह जो होती है वो उस व्यक्ति को बाहर निकालने में बहुत साहिता करती है बात करें अगर मीन राशी वालों के वैवाहिक जीवन की तो आप चाहते हैं कि आपका जो पार्टनर हो वो आपको आपकी छोटी छोटी बातों पर ध्यान दे, आपको समझे और आपकी छोटी छोटी बातों पर ध्यान दे, आपके लाइफ पार्टनर वैसे तो बहुत जादा समझदार होते हैं, मीठा बोलने वाले होते हैं, परंतु सोभाओं से वे बहुत चालाग भी होते हैं, आपने देखा होगा कि आपके life partner जो हैं वो धन बचाने का बहुत जादा प्रयास करते हैं हर समय वो धन को लेके बहुत जादा conscious रहते हैं और सोचते हैं कि जादा से जादा धन जो है वो बचाया जा सकें क्योंकि कहीं न कहीं उन्हें अपने परिवार की चिंता होती है इसी जैसे वो भविश्य को देखते हुए जो है धन को अधिक से अधिक बचाने का प्रयास करते हैं जो कि अच्छी आदत भी होती है परन्तु इस धन को बचाने के लिए कई बार कंजूसी भी करते हैं काफी जादा जो जरूत की चीज़े होती हैं वहां पर भी पैसा अपना ख बेद भी आते हैं तो यहां सलाह यही रहेगी कि धन को लेकर आप कभी भी जो है आपस में किसी भी तरह का मदबेद ना करें या वाद विवाद ना करें और यह चीज़ आपको समझ के चलनी पड़ेगी थोड़ा सा आपको अपने पार्टनर को भी समझना पड़ेगा कि व वो भी आगे भविश्य के लिए बहतर भविश्य के लिए कर रहे हैं या परिवार के लिए ही कर रहे हैं क्योंकि वो कभी भी फालतू चीजों में अपना धन व्याय नहीं करते हैं आपके जो पार्टनर होते हैं तो अगर वो धन बचाते हैं तो आगे भविश्य के लिए ही ठीक है तो अगर आप ये चीज़ समझ के चलेंगे तो कभी भी आपके जो आपके और आपके जो लाइफ पार्टनर उनके बीच में वैचारिक मद्वेर नहीं होगा और वाद विवाद की सिति जो है उत्पन नहीं होगी बात करें अगर आपके भाग और करियर की तो मीन क्योंकि 26 साल की उम्र के बाद आपका भाग जो है आपकर साथ देना शुरू करता है आपके करीयर में तरक्की और ग्रोथ अपने आप आनी शुरू हो जाती है आपको प्रमोशं मिलने शुरू हो जाते हैं और आपका जो इंक्रेमेंट है अच्छा होने लग जाता है धन अ जाते हैं काफियत तक हर चीज आपके पास होती है जो भी चीज आपको जीवन में चाहिए होती है वो सारी चीज आपके पास होती है अच्छी नौकरी अच्छा पद धन सभी चीज होती है संतान प्राप्ति भी आपको हो जाती है अपका विवाह भी संपन्न हो जाता है तो सा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद